अच्छा, वो टॉपिक का नाम है साइटोस्केलेटन, जो कि बहुत आसान और सिंपल सा टॉपिक है। साइटोस्केलेटन बेसिकली एक फाइब्रस स्ट्रक्चर है साइटोप्लाज्म के अंदर, फाइबर से मिला हुआ स्ट्रक्चर, उसका नाम साइटोस्केलेटन है। ये फाइबर तीन तरह के हैं, एक है माइक्रोफिलामेंट, एक है माइक्रोट्यूब्यूल और एक का नाम है इंटरमीडिएट फिलामेंट है। माइक्रोफिलामेंट को एक्टिन फिलामेंट का भी नाम दिया जाता है। आपने कंपैरिजन पढ़ना बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। माइक्रोफिलामेंट काफ़ी ज़्यादा एक्सट्रीमली थिन होता है, बारीक सा होता है और ये कॉन्ट्रैक्टाइल फाइबर है, मतलब ये कॉन्ट्रैक्ट भी हो सकता है, रिलैक्स भी हो सकता है। इसका जो डायमीटर ये सेवन नैनोमीटर होता है, जबकि माइक्रोट्यूब्यूल ये स्मॉल और अंदर से होलो और बारीक सा सिलेंड्रिकल फॉर्म है और इसका डायमीटर 25 नैनोमीटर होता है। माइक्रोफिलामेंट को बनाने के लिए टू चेन्स होती हैं, ग्लोबुलर एक्टिन जैसे जी एक्टिन कहा जाता है और फाइब्रस एक्टिन होता है जिसको एफ एक्टिन का नाम दिया जाता है, और दोनों ये आपस में क्या करें, ट्विस्ट करें, एक दूसरे के साथ ओवरलैपिंग कर रही हैं। इसके अंदर दूसरी चीज़ जो मौजूद है वो टू चेन्स है ट्रोपोमायोसिन की, जो आपस में ट्विस्ट कर रही हैं और साथ ही साथ एक्टिन फिलामेंट और ट्रोपोनिन के साथ भी क्या कर रही हैं, ट्विस्ट अराउंड कर रही हैं। और तीसरे नंबर पे माइक्रोफिलामेंट को बनाने के लिए जो मौजूद है वो ट्रोपोनिन प्रोटीन है, जो प्रेजेंट होती है in the form of triplet. ये तीन होती हैं जो along the length of filament, तो पूरी लेंथ के अंदर ट्रोपोनिन मौजूद है जो किस फॉर्म में बेटा, ट्रिपलेट की फॉर्म है। तो यहाँ पे आपने समझना है कि इसको बनाने वाली चीज़ें कौन सी हैं। दो चेन्स है ग्लोबुलर फाइब्रस और एक मौजूद, दो मौजूद है ट्रोपोमायोसिन और तीन मौजूद होते हैं जिसको नाम देते हैं ट्रोपो प्रोटीन है। जबकि माइक्रोट्यूब्यूल को बनाने के लिए एक है ट्यूबुलिन प्रोटीन है जो प्रेजेंट होती है in the form of dimer, दो दो की शक्ल में होते हैं, डाइमर की फॉर्म में होती हैं, और एक डाइमर को कहते हैं अल्फा और एक को नाम देते हैं बीटा, और ये दोनों सब यूनिट्स आपस में कॉइल्ड करते हैं टू फॉर्म अ लीनियर, एक लंबा सा स्ट्रक्चर बनाने में, एंड ट्यूबुलर इन फॉर्म है। तो इसको बनाने के लिए याद रखना ट्यूबुलिन प्रोटीन है, जबकि इसको बनाने के लिए काफ़ी ज़्यादा प्रोटीन इन्वॉल्व होती हैं। मैं अगर आपको ज़रा सा कंपैरिजन बताता चलूँ माइक्रोफिलामेंट का, तो ये आप देख सकते हैं, ये माइक्रोफिलामेंट का स्ट्रक्चर है। ट्रोपोनिन तीन है, ये जो आपके सामने ट्रिपलेट फॉर्म में है। एक्टिन देखें, ये जो जितने भी दाने नज़र आ रहे हैं ये एक्टिन है, और ट्रोपोमायोसिन ये देखें, ये जो पूरा का पूरा ब्लू कलर के मैंने दो रस्सियाँ बनाई हैं, ये ट्रोपोमायोसिन है। तो इनसे मिलकर बनता है जिसका नाम क्या है, माइक्रोफिलामेंट है। ये आपके सामने माइक्रोट्यूब्यूल है, ये देख सकते हैं, ये होलो सिलेंड्रिकल फॉर्म है, और ये देखो ट्यूबुलिन प्रोटीन है जो किस तरह अल्फा और बीटा दो डाइमर की फॉर्म में है। जो माइक्रोफिलामेंट है इसका रोल एक ही है, साइटोप्लाज्म की जो स्ट्रीमिंग है, साइटोप्लाज्म का जो मूव करना होता है ये माइक्रोफिलामेंट करवाता है, क्योंकि इसके पास मौजूद होता है साइटोप्लाज्म के पास कॉन्ट्रैक्टाइल एक्टिविटी, और वो कॉन्ट्रैक्टाइल एक्टिविटी कौन परफॉर्म करता है, माइक्रोफिलामेंट करते हैं। इवन यही माइक्रोफिलामेंट प्रेजेंट होता है हमारे मायोफिब्रिल्स, हमारे मसल्स के सेल्स के अंदर, और इसी वजह से जो हमारे मसल के सेल्स है वो कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन कर सकते हैं, और उन मसल का नाम है स्केलेटल मसल सेल्स होता है। माइक्रोट्यूब्यूल जो आपके सामने नज़र आ रहा है, इसका मेन काम है फॉर्मेशन करना, सीलिया को इसी ने बनाना है, फ्लेजेला को यही बनाता है, बेसल बॉडी को यही बनाता है।
इवन की इवन जो प्लांट सेल के अंदर माइटोटिक अपरेटस है उसको बनाने की जिम्मेदारी माइक्रोट्यूब्यूल के पास है और ये भी फ्रीली डिस्पर्स होता है साइटोप्लाज्म के अंदर और ये ऑर्गेनाइज देमसेल्फ अपने आप को ऑर्गेनाइज करके किस फॉर्म में आ जाता है, स्पिंडल फाइबर, जो कि आप माइटोटिक अपरेटस का नाम दे देते हैं। इसी तरह इन दोनों के कंपैरिजन करने के बाद इन दोनों के इन बिटवीन वाला इंटरमीडिएट फिलामेंट है, ये आपके सामने इंटरमीडिएट फिलामेंट है। इंटरमीडिएट साइज होता है इसलिए इसको हम इंटरमीडिएट फिलामेंट कहते हैं। इंटरमीडिएट साइज का मतलब जितना माइक्रोफिलामेंट और माइक्रोट्यूब्यूल का साइज़ है इन दोनों के दरमियान में जो आने वाला है वो इंटरमीडिएट, जो 8 से लेकर 10 नैनोमीटर है, मगर जो माइक्रोट्यूब्यूल है ये 25 नैनोमीटर और ये कितना है 7 नैनोमीटर। ये सबसे छोटा है, ये सबसे बड़ा है और इन दोनों के इन बिटवीन आने वाला 10 से 10 नैनोमीटर रखने वाला, 8 से 10 रखने वाला वो इंटरमीडिएट फिलामेंट है। इसको बनाने वाले जो प्रोटीन है वो वाइमेटिन है। वाइमेटिन बेसिकली प्रेजेंट होती है इन द फॉर्म ऑफ, जो कि चेन की फॉर्म में लीनियर अरेंजमेंट होती है, लीनियर अरेंजमेंट चेन की फॉर्म में वाइमेटिन प्रोटीन होती है, जो कि आप देख सकते हैं एब्सेंट ऑफ होलो स्पेस, इसमें कोई भी एब्सेंट, इसमें कोई भी होलो स्पेस नहीं होती, ये एब्सेंट होती है। इसका एक ही जिम्मेदारी इंटरमीडिएट की, ये मैकेनिकल सपोर्ट देता है न्यूक्लियर एनवेलप को और प्लाज्मा मेम्ब्रेन को।